नमस्कार दोस्तों, CRIME Tak में आपका स्वागत है। कानूनी कहानी में मैं पूनम शर्मा फिर आपके साथ हाजिर हूँ। आज की कानूनी कहानी में बात करेंगे पहलवान सुशील कुमार को लेकर। ओलंपियन है वो, तो क्या ये ओलंपिक पदक उनसे वापस लिए जा सकते हैं? इसके अलावा भारत सरकार ने भी उन्हें पद्मश्री से लेकर अर्जुन अवार्ड, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, ये तमाम सम्मान उनको दिए हैं। तो क्या ये सब सरकार उनसे वापस ले सकती है? इस तरह के मामलों में अगर कोई हत्या के मामलों में कोई खिलाड़ी फंसता है तो क्या रहता है फिर आगे के लिए प्रोसीजर, ये तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। उससे पहले आपको डोनेट कार्ड एक प्लेटफॉर्म है, उसके बारे में थोड़ा बता देती हूँ। दरअसल कोरोना के इस पूरे कोरोना काल में लोगों की मदद करने के लिए ये मुफ्त oxygen दे रहे हैं और साथ ही जिन बॉडीज़ का क्रीमेट करने के लिए कोई व्यक्ति नहीं है तो एक cremation करा रहे होते हैं। डोनेट कार्ड दरअसल 50 एन जी ओज़ का एक समूह है, तो आप भी अगर इनकी मदद करना चाहते हैं, क्योंकि ये आम लोगों की मदद कर रहे हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसको देख सकते हैं।
डोनेट कार्ड और प्रोजेक्ट अर्थ के साथ जुड़कर कोविड से गुजरे हुए अनक्लेम्ड बॉडीज का डिग्निफाइड cremation करने में मदद कीजिए। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ड पे अभी डोनेट करें।
तो वापस लौटते हैं अपनी कानूनी कहानी पर। तो सुशील कुमार की लगातार मुश्किलें तो बढ़ ही गई हैं। अब लगातार आम जो लोग हैं वो ये मांग कर रहे हैं कि उनको जो सम्मान दिए गए हैं, जो उनको पदक दिए गए हैं, वो वापस लिए जाने चाहिए। तो अब सवाल ये है कि क्या वो उनसे वापस लिए जा सकते हैं? तो ये जो उनको सम्मान या पदक, ये तमाम चीज़ें जो मिली, इसको दो कैटेगरीज़ में रखा जा सकता है। एक तो जो उन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अवार्ड मिले और दूसरा जो सम्मान उन्हें भारत सरकार की तरफ से दिए गए, यानी एक अपने देश में जो मिला और दूसरा जो उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतियोगिताएं जीती उसमें मिला। तो दो बार तो वो ओलम्पिक पदक जीत चुके हैं। तो अब सवाल है कि क्या वो पदक उनसे वापस लिए जा सकते हैं? तो इसको लेकर मैंने चीज़ें अलग-अलग जगहों से जुटाई, निकाली कि इस तरह के जो खिलाड़ी अगर और भी रहे हैं तो कितने हैं। तो जो ओलंपिक वेबसाइट है उसमें तकरीबन 33 ऐसे खिलाड़ी हैं जिन पर या तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मामले हुए या फिर सेक्सुअल हरासमेंट के मामले हुए या फिर किसी का हत्या करने का मामला उन पर चला, तो जेल गए तकरीबन 33 ऐसे ओलंपिक पदक विजेता हैं, लेकिन उनमें से आज तक किसी एक का भी पदक उनसे वापस नहीं लिया गया है। उसका कारण ये है कि जो एक खेल कमेटी है पूरी, इसकी अपनी जो शर्तें होती हैं कि पदक किन सूरतों में वापस लिया जा सकता है। उसमें ख़ास तौर से ये होता है कि अगर शारीरिक जांच में किसी खिलाड़ी की ये पाया जाता है कि उसने स्टेरॉइड्स का सेवन किया है तो ऐसी स्थिति में ही उससे वो पदक वापस लिया जा सकता है। अगर कोई खिलाड़ी इस पदक को जीतने के बाद अपनी पर्सनल लाइफ में किसी क्राइम को अंजाम देता है तो उस आधार पर ये पदक उससे वापस नहीं लिया जाता है। तो यही वजह है कि 33 खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर देखें तो इस तरह के मामलों में फंसे हैं, जेल गए हैं और उन पर गंभीर संगीन आरोप भी लगे, लेकिन उसके बावजूद भी उनसे ये पदक ओलंपिक पदक वापस नहीं लिए गए। एक पैरा ओलंपियन थे, आपने उनका नाम काफ़ी सुना होगा, ऑस्कर पिस्टोरियस। इनको 2013 में अपनी जो इनकी गर्लफ्रेंड थी रीवा स्टीनकैम्प, ये इनके घर पहुंचती है वैलेंटाइन डे के दिन, और 2013 में इन्होंने अपने ही घर में अपनी ही गर्लफ्रेंड को गोली से उड़ा दिया था। तो इस मामले में इनको छः साल की सज़ा हुई और पैरा ओलंपियन थे, गोल्ड इन्होंने जीता था और ख़ास तौर से ब्लेड रनर के तौर पर मशहूर थे ये, धावक के तौर पर। लेकिन अपनी ही गर्लफ्रेंड की हत्या के मामले में छः साल की सज़ा होनी होने के बावजूद भी, मतलब कन्विक्ट हो चुके हैं, फिर भी ओलंपिक पदक जो है वो इनसे वापस नहीं लिया गया। तो यहाँ तो ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि फिर जो ओलंपिक पदक है वो सुशील कुमार से वापस नहीं लिया जा सकता। लेकिन अब सवाल ये है कि बाकी और जो आ, उनको सम्मान मिले हैं, जैसे खेल रत्न अवार्ड मिला है या फिर आ, उनको अर्जुन अवार्ड मिला है, तो उस पर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री की तरफ से सफाई आई है। उसमें कहा गया है कि चूँकि अभी आरोप लगा है हत्या का, किसी भी तरह से इस मामले में हत्या के अभी कन्विक्ट नहीं हुए हैं, तो ऐसे में अगर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री भी चाहे तो फ़िलहाल ये अवार्ड उनसे वापस लेने के लिए वो सरकार को नहीं लिख सकती है। हमारे देश का जो कानून है वो ये मानता है कि अगर किसी पर कोई आरोप लगा है और उस मामले में वो गिरफ़्तार हुआ है, तो ऐसी स्थिति में पुलिस जो है वो चार्जशीट फाइल करती है अपनी जांच पूरी करने के बाद, और उसके बाद कोर्ट जो है उसमें पूरा ट्रायल चलता है। ट्रायल चलने के बाद सारे जो सबूत गवाह होते हैं उस मामले से जुड़े हुए, उन सबको सुनने के बाद कोर्ट ये डिसाइड करता है कि इस मामले में फ़लाँ व्यक्ति दोषी है या नहीं है। तो आरोपी जब दोषी साबित हो जाता है उसके बाद ही हमारे देश का कानून ये मानता है कि ये व्यक्ति इस मामले में दोषी है। जब तक ट्रायल चल रहा होता और कोर्ट का फैसला नहीं आता, हमारे देश का कानून ये मानता है कि ये आदमी इनोसेंट है जब तक ये गिल्टी प्रूफ नहीं हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो खेल अवार्ड उनको मिले थे, चाहे वो अर्जुन अवार्ड हो या फिर राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड हो, वो जब तक उनका कन्विक्शन इस मामले में नहीं होता है सुशील कुमार का, उनसे वापस नहीं लिए जा सकते। अब सवाल है कि पद्मश्री उनको मिला था, तो ऐसी स्थिति में पद्मश्री क्या वापस उनको करना पड़ेगा सरकार को, या सरकार मांग सकती है उनसे वापस? आ, क्योंकि बहुत सारे लोग लगातार जो गुस्सा हैं, क्योंकि रोल मॉडल के तौर पर थे सुशील कुमार, और जो लोगों का गुस्सा है वो ये फूट रहा है कि इस सम्मान के वो अब लायक नहीं है, लिहाजा इनसे अब ये वापस लिया जाना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में अभी तक मतलब पद्म पुरस्कारों की जो शुरुआत है उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, तो लगभग लगभग अगले तीन साल के बाद लगभग सात दशक पूरे हो जाएंगे। अभी तक के इतिहास में ऐसा कोई उदाहरण नहीं रहा है जिसमें भारत सरकार की तरफ से पद्म पुरस्कारों को किसी व्यक्ति को देने के बाद उससे वापस लिया गया हो। तो अभी तक की जो स्थिति है वो ये है। लेकिन हाँ, बहुत सारे ऐसे लोग ज़रूर रहे हैं जिन्होंने या तो पुरस्कार अनाउंस होने के बाद उसको ठुकरा दिया और कहा सरकार से कि हमें ये पुरस्कार नहीं चाहिए, या फिर बहुत सारे ऐसे लोग रहे जिन्होंने वो पुरस्कार मिलने के कई वर्षों के बाद वो पुरस्कार सरकार को वापस कर दिया अपना किसी मामले में विरोध जाहिर करने के लिए। तो ऐसे कई मामले तो रहे हैं। अब उसमें कौन-कौन से ख़ास मामले रहे हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। आपका भी इंटरेस्ट होगा ये जानने में कि कौन-कौन से ऐसे लोग हैं जिन्होंने इतने जो बड़े पुरस्कार हैं वो लेने से भी मना कर दिया। थोड़ा सा इसके बारे में, पद्म पुरस्कारों के बारे में आपको बता देती हूँ कि इसमें एक्चुअली तीन कैटेगरी होती हैं। पहली कैटेगरी होती है पद्म विभूषण की, और वो होता है कि आपने कोई असाधारण विशिष्ट काम किया है तब आपको दिया जाता है। दूसरी जो कोटि होती है इसमें वो होती है पद्म भूषण की, और वो आपने कोई उत्कृष्ट विशिष्ट काम किया है उसके लिए दिया जाता है। और तीसरी कैटेगरी जो आती है वो आती है पद्मश्री की, ये उत्कृष्ट काम आपने अगर कोई किया है तो उसके लिए दिया जाता है। तो ये तीसरी जो कैटेगरी है उसी में सुशील कुमार को पद्मश्री मिला था। तो कौन-कौन से वो लोग हैं वो जिन्होंने या तो इनको स्वीकार नहीं किया पुरस्कारों को और या फिर बाद में वापस कर दिया। उस्ताद विलायत खान थे, इन्होंने इनको उन्नीस सौ चौंसठ में पद्मश्री देने की सरकार ने घोषणा की। उसके बाद उसके चार साल बाद उन्नीस सौ अड़सठ में जो है पद्म भूषण और उसके बाद 2000 में पद्म विभूषण। लेकिन तीनों ही बार उस्ताद विलायत खान ने ये कहकर कि जो पुरस्कार समिति है उसको संगीत क्षमता को नापने की उनकी अपनी योग्यता ही नहीं है, ये तीनों बार कहकर ये पुरस्कार लेने से सरकार से मना कर दिया था। इसके अलावा 1975 में आपातकाल के विरोध में फणीश्वरनाथ रेणु ने भी इस पुरस्कार को लेने से मना कर दिया था। खुशवंत सिंह ने चौरासी में मना कर दिया था और ये ऑपरेशन ब्लू स्टार के विरोध में उनकी तरफ से किया गया था। सितारा देवी हैं, उन्होंने भी 2000 में पद्म विभूषण लेने से मना कर दिया क्योंकि उन्होंने कहा ये मेरे लिए सम्मान नहीं है बल्कि अपमान की बात है, क्योंकि मुझसे काफ़ी जूनियर लोगों को ये पुरस्कार बहुत पहले दे दिया गया। इतना ही नहीं, सलीम खान जो सलमान खान के पिता हैं, 2015 में उनको पद्मश्री देने की सरकार ने घोषणा की थी, लेकिन उन्होंने कहा कि ये जो सम्मान है मेरे लिए बहुत छोटा है क्योंकि ये जो पुरस्कार मुझे दिया जा रहा है, उनकी उम्र तकरीबन उस समय 80 वर्ष के आसपास थी पाँच साल पहले, तो उन्होंने कहा कि मुझसे काफ़ी साल छोटे लोगों को ये मुझसे बहुत पहले दे दिया गया था, तो ऐसी स्थिति में उन्होंने वो पुरस्कार लेने से मना कर दिया था। इसके अलावा बाबा रामदेव हैं, श्री श्री रविशंकर हैं, उनका कहना था कि हम लोग सन्यासी हैं तो इस पुरस्कार को हम स्वीकार नहीं कर सकते। तो लिस्ट इस तरह की काफ़ी लंबी है जिन लोगों ने या तो पुरस्कार नहीं लिया या वापस कर दिया, लेकिन अभी तक सरकार की तरफ से पद्म पुरस्कार किसी भी व्यक्ति को दिया गया है तो उनसे वापस नहीं लिया गया है। तो ऐसी स्थिति में अभी सुशील कुमार से सरकार पद्मश्री वापस मांगेगी उसकी उम्मीद भी बहुत कम है, क्योंकि अभी इस मामले में सिर्फ हत्या के इस मामले में वो आरोपी हैं, उन पर अभी दोष भी साबित नहीं हुआ है। लेकिन मुमकिन है कि अगर दोष साबित होता है, चौतरफा विरोध रहता है और उसके बाद सरकार को लगता है कि हाँ ये इस पुरस्कार का जो है अपमान होगा अगर सुशील कुमार के साथ रहता है, तो हो सकता है कि सरकार की तरफ से आगे कुछ वर्षों में जब इस मामले का ट्रायल पूरा हो जाए और कोर्ट के आदेश आ जाएं और वो सुशील कुमार के खिलाफ रहें तो शायद सरकार वापस लेने के लिए कुछ इस तरह का आदेश दे। लेकिन अभी की स्थिति जो है फ़िलहाल या उसमें ऐसी स्थितियां नहीं बनी हैं कि पद्म पुरस्कार सरकार ने किसी से भी वापस लिए हों, क्योंकि माना यह जाता है कि ये उपाधि नहीं है। जो पद्म पुरस्कार होते हैं, जैसे मान लीजिए पद्मश्री मिला है, तो ऐसा नहीं है कि अपने नाम के आगे पद्मश्री सुशील कुमार वो लिख सकें। किसी भी व्यक्ति को जब मिलता है तो लिखा जाता है कि पद्मश्री अवार्डी फलां फलां, तो यानी सरकार की तरफ से ये कोई उपाधि नहीं दी गई है, बल्कि आपने जो काम किया उसको लेकर आपका सम्मान किया गया है। तो ये आ, लेकिन बहुत सारी दिक्कतें अब क्या है जो बढ़ सकती हैं सुशील कुमार की, वो ज़्यादा देखने वाली बात है, क्योंकि नॉर्दर्न रेलवे में आ, जो है वो अपॉइंट रहे वो मैनेजर के तौर पर। तो उसके बाद डेपुटेशन में 2015 में वो एनडीएमसी में शिफ्ट हो गए थे और एनडीएमसी ने फिर डेपुटेशन पे उनको दिल्ली सरकार में भेज दिया था और दिल्ली सरकार ने उन्हें ओएसडी के तौर पर छत्रसाल स्टेडियम में रखा हुआ था। लेकिन दिल्ली सरकार की तरफ से अभी ये जो मामला आया है उसमें उन एफआईआर होने के बाद दिल्ली सरकार ने उस कॉन्ट्रैक्ट को आगे रिन्यू करने से मना कर दिया है और जो सुशील कुमार की अर्ज़ी थी कि एक्सटेंड किया जाए उनका टाइम, वो रिजेक्ट कर दी गई है और दिल्ली सरकार की तरफ से इसको नॉर्दर्न रेलवे को भेज दिया गया है। अब नॉर्दर्न रेलवे की तरफ से भी जब ये एफआईआर हो गई है, तमाम चीज़ें हैं, तो संभव है कि वहाँ भी या तो उनको बर्खास्त कर दिया जाए, नौकरी से निकाल दिया जाए या सस्पेंड कर दिया जाए, कुछ ऐसी स्थिति बन सकती है। तो उनकी जो नौकरी है सुशील कुमार की, वो ज़रूर दांव पर लग सकती है। इसके अलावा चूँकि खिलाड़ी रहे हैं तो बहुत सारे खेल एसोसिएशन से वो जुड़े हुए रहे हैं और उनमें अलग-अलग पदों पर ऐसे खिलाड़ियों को रखा जाता है जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इतना अच्छा परफॉर्म किया हो। तो मुमकिन है कि वहाँ भी जिन जिन पदों पर वो रहे हैं उनको हटाने के लिए वहाँ पर ज़रूर कुछ ना कुछ कमेटी बिठाई जाए और कमेटी फिर डिसीजन ले के अब ये हमारा हिस्सा नहीं रहेंगे या जो भी आगे की प्रक्रिया होगी उसमें सुशील कुमार को शामिल नहीं किया जाएगा, ये बहुत संभव है। लेकिन जहाँ तक उनके ओलंपिक पदक वापस लेने की बात है या फिर जो सरकार, भारत सरकार की तरफ से बड़े उनको सम्मान दिए गए हैं, अभी वो वापस लेने की गुंजाइश लगभग ना के बराबर है। तो आज की कानूनी कहानी में इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।